दोस्तों, अगर आपका भी YouTube पर चैनल है और आप वीडियो अपलोड करते हैं, डेली कंटेंट अपलोड करते हैं या फिर कभी भी अपनी वीडियो को अपलोड करते हैं YouTube पर, तो ये वीडियो आपके लिए होने वाली है। क्योंकि फ्रेंड्स, कम्युनिटी गाइडलाइन जो है YouTube की, वो बहुत ही फ्रेंड्स बहुत ही डिफ़िकल्ट होती चली जा रही है। अब भी मैं आपको दिखाऊंगा इस वीडियो में मेरे एक वीडियो पर age restriction आया हुआ है और फ्रेंड्स वो मैंने वीडियो पब्लिश भी नहीं किया है। आप साइड में देख सकते हैं वीडियो मैंने पब्लिश भी नहीं किया है, फिर भी age restriction आ चुका है। इससे यह हमें पता चलता है कि हम अपनी वीडियो को अपलोड करते हैं और प्राइवेट रखते हैं या फिर अनलिस्टेड मोड में रखते हैं तो भी हमारी वीडियो पर कॉपीराइट स्ट्राइक या फिर कॉपीराइट क्लेम आ जाएगा, तो भी हमें देखने को मिल जाएगा। आप चाहे वीडियो को पब्लिश करें या फिर ना करें, फिर भी वो आना होगा तो आ जाएगा। और दोस्तों, मैं आपको अभी दिखाऊंगा अपने मोबाइल फ़ोन में मेरे एक वीडियो पर age restriction आ चुका है, जो कि मैंने अभी एक दो घंटे पहले ही अपलोड किया था। फ्रेंड्स, इसमें मैं आपको बताऊंगा आगे अभी वीडियो में कि देखिए, मैं पहले आपको बता देता हूं कि age restriction क्यों आता है और होता क्या है, आपकी वीडियो पर क्या प्रभाव पड़ेगा, आपका चैनल क्या हो जाएगा ये आता है। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ। देखिए, अगर आप वीडियो में अपनी कुछ ऐसा बता रहे हैं जो बच्चों के हित में नहीं है, यानी कि फ्रेंड्स 18 वर्ष से नीचे के उम्र वाले बच्चे उसे ना देखें, तो फ्रेंड्स वो age restriction में होता है। लेकिन फ्रेंड्स कभी-कभी यूट्यूब गलती से आपकी वीडियो पर age restriction भेज देता है या फिर क्लेम भी भेज देता है, कुछ भी गलती से भेज देता है, तो वहाँ पे आपको अपील करने का ऑप्शन भी देता है कि अगर कोई गलती हुई हो यूट्यूब से तो आप उसे सुधार सकते हैं। तो आप, मैं कैसे सुधारूंगा अपनी इस वीडियो का age restriction कैसे हटाऊंगा, इसका भी वीडियो मैं आपको बनाऊंगा, बनाकर बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं मेरे YouTube video पर जो age, age restriction आया है, कौन सी वीडियो है और किस टॉपिक पर है और मैंने उसमें क्या गलती किया है जो age restriction आया हुआ है। और age restriction छोटा सा ही थोड़ा सा, यानी कि फ्रेंड्स आपकी वीडियो पर ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा। फ्रेंड्स इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा, नहीं तो आपके भी साथ ऐसा हो सकता है गलती से आपको पर आपकी वीडियो पर भी age restriction आ सकता है। सो देख सकते हैं मैं क्रोम ब्राउज़र में आकर यूट्यूब को ओपन कर रहा हूं। यहां पे देख सकते हैं, ओपन करने के बाद अगर आपके सामने ऐसा इंटरफेस ना आए तो आपको यहां पे थ्री डॉट पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहां पे आपको नीचे स्क्रॉल करके डेस्कटॉप साइट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और आपके सामने लैपटॉप की तरह ओपन हो जाएगा। सो फ्रेंड्स देख सकते हैं पहले से ही लैपटॉप की तरह मेरे में ओपन हुआ हुआ है। तो उसके लिए आपको यहाँ पे देख सकते हैं राइट कॉर्नर में आपको दिखाई देगा आपके चैनल का लोगो, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ ऑप्शंस आ जाएंगे, आपको क्रिएटर स्टूडियो पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्रिएटर स्टूडियो पर क्लिक करेंगे यहाँ पे आपके सामने अगला टैब ओपन होना स्टार्ट हो जाएगा। देख सकते हैं मेरा थोड़ा नेटवर्क स्लो चल रहा है। देख सकते हैं आपका वाई टी स्टूडियो ओपन हो जाएगा, क्रिएटर स्टूडियो। उसके बाद फ्रेंड्स आपको करना क्या है, यहाँ पे मैं आपको जूम इन करके दिखा दूँ।
यहाँ पे आपको करना क्या है, you go to video पर क्लिक कर देना है। आपकी जितनी भी वीडियो होंगी यहाँ पे सभी शो करने लग जाएंगी जैसे ही आप गो टू वीडियो पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरी सभी वीडियो यहाँ पे शो करने लग गई हैं। और यहाँ पे सबसे फर्स्ट पर ही मैं आपको जूम इन करके दिखा दूँ, सबसे फर्स्ट वीडियो पर age restriction आया हुआ है। यहाँ पे एटीन प्लस ओनली लिखा हुआ है। इसका मतलब है फ्रेंड्स एट अठारह वर्ष से एज वाले जो व्यक्ति हैं वही मेरी वीडियो को देख पाएंगे। सो ऐसे कैसे हटा सकते हैं इसे मैं अगली वीडियो में आपको बताऊंगा। और आप चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन को आप चेक कर लीजिएगा, उसमें भी मैं लिंक दे दूंगा। सो देख सकते हैं मेरी वीडियो पर age restriction आया हुआ है। सबसे खास बात यह है यूट्यूब की कि फ्रेंड्स इसमें जो मैंने अभी इसे पब्लिश भी नहीं किया है इस वीडियो को, फिर भी age restriction आ गया है। और दोस्तों मैं आपको इसका थंबनेल दिखा देता हूँ, इसमें कोई ऐसी गलती नहीं किया है मैंने जो कि ये कम्युनिटी गाइडलाइन के खिलाफ हो। यहाँ पे मैंने इसमें बताया है no watermark no export problem, मैंने इसे लिखा है। कसम से कोई फेक वीडियो नहीं फ्रेंड्स, थंबनेल पर लिखा हुआ है ये सब सौ परसेंट वर्किंग। और क्यों वर्किंग हो रहा है फ्रेंड्स, काइन मास्टर 4.15 इसमें डाउनलोड करना बताया है, लेकिन फ्रेंड्स अभी भी इसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में नहीं दिया। काइन मास्टर 4.15 जो है इसे अभी कम्युनिटी गाइडलाइन के खिलाफ है, लेकिन इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में नहीं दिया है और ना ही इसे डाउनलोड करके बताया है। सिर्फ इतना बताया है फ्रेंड्स इस वीडियो में कि मैं अगली वीडियो में आपको काइन मास्टर 4.15 प्रोवाइड करा दूंगा। फिर भी इस वीडियो पर age restriction आ गया। फ्रेंड्स ये यूट्यूब की गलती है, तो मैं इसे कैसे सुधार सकते हैं अपनी वीडियो पर, तो इसकी भी वीडियो आपको मिल जाएगी फ्रेंड्स। अगर आप चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन को एक बार चेक जरूर कीजिएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल के पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि friends video editing and photo editing की वीडियो मैं डेली अपलोड करता रहता हूं एक नई सोच के साथ और एक नए टॉपिक पर। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद फ्रेंड्स।